Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now India में आज तक हम लोग अहमदाबाद से लेकर मुंबई तक एक Bullet Train कंस्ट्रक्ट नहीं कर पाए। चाइना ने यहाँ पर क्या किया है कि एक Bullet Train कंस्ट्रक्ट कर दी है very near the India border. यहाँ पे आप देखेंगे इस पे आर्टिकल है, China inaugurates first fully electrified bullet train near the Indo Tibetan border. ये डेवलपमेंट इंडिया के लिए एक बहुत ही बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ ये Bullet Train कहाँ से गुजरेगी। ये जो अरुणाचल प्रदेश का एरिया है बिल्कुल इसके पास से गुजरेगी ये Bullet Train. यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसका प्रॉपर मैप है। चाइना का जो नागकू एरिया है इसको इन्होंने लासा से पहले ही जोड़ दिया था। लासा आपको पता होगा कैपिटल है Tibet की। अब लासा के बाद ये लोग क्या कर रहे हैं कि न्यांगची नाम की एक जगह है in China very near Arunachal Pradesh, इसको यहाँ पे इन्होंने जोड़ दिया है। ये लोकेशन जो है लासा से इसको जोड़ दिया गया है और इससे आप समझ सकते हैं कि कल को अगर चाइना चाहे कि बहुत ही बड़े स्केल पर सोल्जर्स खड़े करने हैं नियर the India border, तो ये कर सकते हैं विद इन आवर्स। और अभी आप अगर देखें तो इनका जो लॉन्ग टर्म प्लान है वो ये है कि बहुत ही जल्द जो नियांगची एरिया है इसको ये लोग जोड़ देंगे यान के साथ, तो मतलब कि पूरा जो ये रेलवे नेटवर्क है ये गुजरेगा नियर अरुणाचल प्रदेश। और यहाँ पे आप फिर सोचेंगे अच्छा तो लद्दाख तक कुछ नहीं पहुंचा रहे, लद्दाख तक भी ये पहुंचाएंगे मगर उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, अभी 2030 के बाद का टाइम लगेगा। इनका लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव ये है कि लासा से एक तो जो रेलवे लाइन है ये गुजरेगी यहाँ पर नियर अरुणाचल प्रदेश, उसके अलावा एक और लाइन ये लोग गुजारेंगे नियर नेपाल, उसके बाद यहाँ पे हिमाचल प्रदेश और सीधा यहाँ पर अक्साई चिन के पास। और यहाँ पे एक ब्रीफ कंपैरिजन करते हैं चाइना के Bullet Train नेटवर्क का with the rest of the world. मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपका एडवर्सरी, एडवर्सरी होता है प्रतिद्वंदी, आपसे कोई चीज़ बहुत बेहतर कर रहा है तो सीखने में कोई बुरी बात नहीं है। चाइना कई मामलों में हमसे आगे है। हम अगर अपनी ईगो को बचाने के लिए बस अपनी आंखें बंद कर लेंगे, उसको नोटिस नहीं करेंगे, उसमें हमारा नुकसान है। ना चाइना का जो Bullet Train नेटवर्क है ये आज के समय दुनिया का सबसे बड़ा है। इनका जो high-speed रेल नेटवर्क है इसकी टोटल लेंथ बताई जाती है अराउंड 37,900 किलोमीटर्स। और चाइना के बाद सीधा नंबर आता है स्पेन का, फिर नंबर आता है यहाँ पे जापान का, और यूएसए बहुत नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा। अब यहाँ पे आप कहेंगे वेट, यूएसए इतना पीछे? अब आप सोच कर देखिए यूएसए में कब आखिरी बार आपने सुना था किसी Bullet Train के बारे में। और अमेरिकन्स खुद काफी बार सोचते हैं कि ये लोग Bullet Train क्यों नहीं बना पाए। देखो रीजन यहाँ पर यह है कि इनके कंट्री में इनको Bullet Train सूट करती नहीं है इतनी। जो पॉपुलेशन डेंसिटी है ये बहुत डिफरेंट है कंपेयर टू चाइना। उसके अलावा यूएसए में है कार कल्चर, लोग यहाँ पे कार्स परचेज करना ज़रा पसंद करते हैं, खुद अलग ट्रैवल करना ज़रा पसंद करते हैं हाईवेज पर, एक्सप्रेसवेज पर। खैर एक्सप्रेसवे की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी चाइना यूएसए से आगे है। तो ना सिर्फ इंडिया, इन्होंने पूरी दुनिया को बीट किया है in terms of infrastructure. Now यहाँ पे हमको एक्सेप्ट करना होगा कि आज के समय इंडिया के पास एटलीस्ट 3-4 Bullet Train प्रोजेक्ट्स होने चाहिए थे। सैडली हमारे पास एक भी Bullet Train आज भी 2021 में भी नहीं आई। और जो अभी मेन Bullet Train का प्रोजेक्ट है बिटवीन अहमदाबाद और मुंबई, ये डिले हो चुका है। पहले उम्मीद थी कि 2023 तक ये कंप्लीट हो जाएगा, मगर आपको पता है कि पॉलिटिक्स काफ़ी चल रही है महाराष्ट्र में, तो लैंड को एक्वायर करना सरकार के लिए काफ़ी मुश्किल है। और इसलिए पीयूष गोयल साहब ने हाल ही में ये कहा था कि मुंबई अहमदाबाद Bullet Train ये 2023 की जो डेडलाइन है इसको मिस कर देगी। अब हो सकता है 2024-25 के आसपास हमारी पहली Bullet Train बन के तैयार हो। और यहाँ पे हमको कहीं ना कहीं सोचना होगा कि कब तक हम लोग टॉलरेट करेंगे इतना ज़्यादा डिले इन प्रोजेक्ट्स, क्योंकि इसके बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं। इससे इंटरनेशनली हमारी इमेज जाती है एक स्लो मूविंग कंट्री की कि यहाँ पर बेसिक जो डिसीजन लेने होते हैं उसमें भी टाइम लगेगा। जापान आज के समय में आपको ये बता दूं काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड है about the development of this bullet train project. उन लोगों को उम्मीद थी नहीं कि लैंड एक्वायर करने में अपने ही देश में कई साल लग जाएंगे। खैर अभी के लिए ये जो प्रोजेक्ट है ये अटका हुआ है, जबकि चाइना में आप अगर देखो तो ये लोग शंघाई, बीजिंग, वुहान सबको प्रॉपरली कनेक्ट कर चुके हैं विद Bullet Train. और इनके यहाँ आज के समय बहुत सारी कंपनीज भी हैं जो बुलेट ट्रेन्स को मैन्युफैक्चर करती हैं। और जो चाइना का फोर्टीन फाइव ईयर प्लान है उसके अंडर इन्होंने ये डिसाइड किया है कि पूरा जो तिबेतियन बॉर्डर है नियर इंडिया इसको ये कवर कर देंगे विद Bullet Train, ताकि कल को कुछ भी होता है, क्योंकि यहाँ पे उनको ये भी बात एक्सेप्ट करनी होगी चाइना को कि इन्होंने बहुत सी कंट्रीज़ के साथ रिलेशंस खराब कर दिए हैं एक ही टाइम में, यूएस के साथ, जापान के साथ, इंडिया के साथ। तो कल को अगर मान लो चाइना के अगेंस्ट कोई कंट्री मिलिट्री एक्शन लेती है किसी भी साइड से, तो चाइना के पास इंटरनल मोबिलिटी इतनी होनी चाहिए कि बहुत ही जल्द जो इनके सोल्जर्स हैं ये बीजिंग से पहुंच पाएँ यहाँ पर तिबेतियन बॉर्डर के पास। और शी जिनपिंग ने इसलिए जो ये रेलवे प्रोजेक्ट है नियर द इंडिया बॉर्डर इसको कहा है ये एक मेजर स्टेप है in safeguarding national unity. Xi Jinping भी ये कह रहे हैं क्योंकि देखो आप मान के चल लो कल को अगर ताइवान पे लोग अटैक करते हैं, ताइवान पे जो अटैक होगा चाइना का, it will be a massive attack. तो ऐसे टाइम में इनको इंश्योर करना होगा कि इंडियंस अमेरिकन्स के साथ मिलकर जो इन लोगों का वेस्टर्न फ्रंट है ये ना खोल दे। तो उसमें जो ये Bullet Train है ये इनकी काफ़ी हेल्प करेगी। और यहाँ पे आप कहेंगे वेट, Bullet Train तो काफ़ी हद तक सिविलियन पर्पस के लिए होती है, मिलिट्री पर्पस के लिए Bullet Train को यूज़ कर सकते हैं। तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल। इन लोगों ने एक्चुअली आज से छः साल पहले 2015 में पहला मिलिट्री मोबिलिटी टेस्ट कंडक्ट किया था Bullet Train पर, और शिंगशांग जो प्रोविंस है नियर लद्दाख के आसपास का जो एरिया है वहाँ पर बहुत ही जल्दी अपने सोल्जर्स पहुंचा दिए विद इन आवर्स। तो ये कोई बड़ी बात नहीं होती, Bullet Train में कुछ आपको मॉडिफिकेशन चाहिए होती है, उसके बाद बहुत ही बड़े स्केल पर यहाँ पे आप वेपन्स, सप्लाई, सोल्जर्स ये सब पहुंचा सकते हैं नियर द बॉर्डर. इसके कंपैरिजन में आप अगर देखो तो अरुणाचल प्रदेश में ही भारत का जो बेसिक रेलवे नेटवर्क है, Bullet Train तो भूल जाओ, अभी तो हम उससे बहुत दूर है।
एक बेसिक जो रेलवे नेटवर्क होता है वो भी हमने प्रॉपरली बिल्ड किया नहीं है, क्योंकि जो अरुणाचल प्रदेश का ये बॉर्डर का एरिया है वहाँ तक आज भी एक प्रॉपर ट्रेन पहुंची नहीं है। जो रेलवे नेटवर्क यहाँ पे है it is primarily for civilian purpose. और तो और आप ये भी सोच लो कि आज तक हमने नेपाल और भूटान को भी रेलवे से कनेक्ट नहीं किया। लद्दाख के आसपास भी दूर दूर तक कोई भी रेलवे नेटवर्क हमारा अवेलेबल नहीं है। तो कनेक्टिविटी के मामले में देखिए, चाहे इंटरनली हो या फिर नियर बॉर्डर एरिया, हमको चाइना से कैचअप करने में भी काफ़ी साल लग जाएंगे। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, CDS, any examination, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, क्लिक करो UPSC CSE पर, गेट सब्सक्रिप्शन, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। दोनों कोर्स में पूरा सिलेबस आपका प्रॉपरली कवर होगा। Science and tech, polity, everything will be covered with India's best educators. और साथ में यहाँ पे आपको मिलेगा लाइव टेस्ट, फ्री क्विज भी यहाँ पे आपको मिलेगा। जो प्लस कोर्स है ये आप परचेज कर सकते हैं, पर मंथ आपको पड़ेगा four thousand one twenty five rupees का, मगर ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। यूज़ करो यहाँ पर PD10 और प्राइसेस और ज़रा कम हो जाएंगे, मात्र तीन हज़ार सात सौ तेरह रुपये प्रति माह आपको पे करना है। और मेंस 2022 तक ये कोर्स आपका चलेगा, एक्स्ट्रा बोनस मंथ्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। So use the promo code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.